नमस्कार, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Arduino बोर्ड के बारे में। इस यूट्यूब चैनल पे Arduino और उससे रिलेटेड जितने भी प्रोग्रामिंग है, छोटे-छोटे प्रोजेक्ट्स हैं, उनके बारे में हम बात करते हैं। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे और Arduino की जो प्रोग्रामिंग है उनके बारे में आपको पता चलता रहे। तो आज का जो हमारा वीडियो है वो Arduino से रिलेटेड है कि Arduino Uno होता क्या है, उसकी जो पिन डायग्राम है वो क्या होता है, इसके अलावा उन पिन डायग्राम का हम यूटिलाइजेशन कैसे करते हैं। तो Arduino की अगर प्रोग्रामिंग हमें समझनी है तो उससे पहले जो Arduino Uno जो बोर्ड है उसको हमें समझना पहले बहुत ही ज़रूरी है। तो हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं। तो A zero, A one, A two, A three और ए, ए फाइव तक, यानी ए जीरो से लेके ए फाइव तक जो भी पिन्स हैं वो कौन सी पिन आपकी एनालॉग पिन है। यानी एनालॉग पिन का मतलब ये है कि यहाँ पे अपन कोई भी सेंसर को कनेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लो कि आपके पास में कोई एक थर्मल सेंसर है जिससे आपको टेम्परेचर अगर नोट करना है, कोई आपका ऐसा सेंसर है जिससे वाटर का लेवल आपको मेजर करना है, तो ये जो इनपुट होते हैं ये सारे के सारे आपके एनालॉग इनपुट होते हैं। तो यहाँ पे अपन इनपुट देंगे वो एनालॉग फॉर्मेट में देंगे, तो जो भी सेंसर्स यहाँ पे कनेक्टेड होंगे वो एनालॉग इनपुट आपको इस यूएनओ बोर्ड के अंदर देंगे। उसके बाद में ये आपका वी इनपुट है, ये इनपुट वोल्टेज है, आपका इनपुट वोल्टेज है जो भी आप वोल्टेज दे रहे हो। इसके अलावा ये ग्राउंड टर्मिनल है, ग्राउंड दो, दो टर्मिनल ग्राउंड के प्रोवाइडेड है यहाँ पे। ये फाइव वोल्ट आपका आउटपुट, अगर मान लो कि आपको कोई भी ऐसा डिवाइस है जिसको फाइव वोल्ट पे ऑपरेट करवाना है तो आप यहाँ पे उसको कनेक्शन दे सकते हो फाइव वोल्ट से। फिर थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट आउटपुट भी दिया गया है, तो ये नॉर्मली आउटपुट के लिए पाँच वोल्ट यानी डीसी वोल्टेज अगर आउटपुट में चाहिए तो आप थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का आउटपुट ये भी पिन यूज कर सकते हो और फाइव वोल्ट फाइव का स्लॉट है ये भी आप यूज कर सकते हो। इसके अलावा इंटर इन इनका इतना यूटिलाइजेशन नहीं होता है तो हम इनके बारे में ज़्यादा डिटेल में बात नहीं करेंगे। हम इस यूएनओ बोर्ड में जो जो इम्पोर्टेंट आपके स्लॉट्स हैं या जो पिन है उन्हीं के बारे में अपन बात करेंगे। वैसे इसके राइट हैंड साइड में भी काफ़ी चीज़ें लिखी हुई हैं। उसके फिर आगे जाते हैं अपन, तो यहाँ पे एक ये बैरल जैक दिया हुआ है। तो ये बैरल जैक बेसिकली क्या होता है कि Arduino Uno है उसको अगर आपको पावर, क्योंकि Arduino Uno पावर से तो वर्क करेगा ही करेगा, तो इसको जो पावर है हम किससे देते हैं, हम कंप्यूटर या कोई लैपटॉप है उसकी जो स्लॉट हमें प्रोवाइडेड होता है उसके वहाँ से हम देते हैं। तो सेवन टू ट्वेल्व वोल्ट का जो जैक है, यानी यहाँ पे एक पिन आपकी कनेक्टेड होगी, एक आपकी यूएसबी पिन होगी जिसमें एक उसका जो सीरा होगा ये आपका कनेक्ट होगा लैपटॉप या कंप्यूटर से, और दूसरा जो उसका टर्मिनल होगा ये यहाँ से कनेक्ट होगा, तो आपके कंप्यूटर से इसको सप्लाई मिल जाएगी। ये आपका वोल्टेज रेगुलेटर है। तो वोल्टेज रेगुलेटर जो नॉर्मली अपने स्टेबलाइजर जो पहले कंप्यूटर जो आपके टीवीज होते थे उनके अंदर हम यूज करते थे। ये इंटरनल डायग्राम है, ये एक ऑसिलेटर है। इसका जो सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो है एक माइक्रो कंट्रोलर। ये माइक्रो कंट्रोलर आपको दिख रहा होगा ब्लैक कलर का, तो ये माइक्रो कंट्रोलर है एट मेगा थर्टी Three two eight micro micro controller IC है, जो कि इसका एक मेन इंपॉर्टेंट पार्ट है। मतलब अगर ये बोल दें इस Arduino Uno में सबसे इंपॉर्टेंट जो पोर्शन है या सबसे इंपॉर्टेंट जो कंपोनेंट है वो है एट मेगा थर्टी टू ये माइक्रो कंट्रोलर। उसके बाद में ये है आपका eight mega sixteen U two micro controller I C U S B controller, यानी ये यू एस बी पोर्ट टू है। इस यू एस बी से क्या होता है कि जैसे आपने कोई भी एक प्रोग्राम डिजाइन किया, हम प्रोग्राम के बारे में बात करेंगे जब Arduino की प्रोग्रामिंग आएगी, जब डिटेल में बात करेंगे कि कैसे प्रोग्राम लिखते हैं, कैसे उसको फिर इंस्टॉल किया जाता है। तो अगर मान लो कि आपने कोई भी एक प्रोग्राम डिज़ाइन किया, सपोज करो कि एलईडी का प्रोग्राम आपने डिज़ाइन किया, उस एलईडी के प्रोग्राम को आपको रन करवाना है यूजिंग Arduino Uno बोर्ड, तो उसको उस पर्टिकुलर प्रोग्राम को यहाँ पे डालने के लिए तो अपन क्या करते हैं, ये यूएसबी पोर्ट यहाँ पे दिया हुआ है, तो इसका एक टर्मिनल कनेक्ट होगा आपका इससे और दूसरा टर्मिनल आपका कनेक्ट होगा यूएसबी पोर्ट के किससे, कंप्यूटर से। तो जो भी आपके पास में कंप्यूटर है उसको रन करवाने के लिए हम पहले इसके अंदर इसको बर्न कर देंगे कंप्यूटर को, कंप्यूटर जो इन आपका प्रोग्राम उसको यहाँ पे बर्न बर्न करेंगे तो यहाँ से ये कनेक्शन, यानी कंप्यूटर की प्रोग्रामिंग है उसको आपको इनपुट देने के लिए ये बेसिकली पोर्ट टू दिया हुआ है। ये आपका रीसेट बटन, रीसेट बटन जैसे मान लो कि आपने एक प्रोग्राम इसके अंदर Arduino Uno में आपने बर्न करवा दिया, ठीक है। उसके बाद में मान लो कि आपने कोई दूसरा प्रोग्राम दिया, प्रो आपने डिजाइन करना और ये Arduino Uno वही चाहिए आपको, तो ये है Arduino Uno उसके अंदर काम कर सकता है। यानी एक बार अगर आपने एक प्रोग्राम इसके अंदर रन करवा दिया या इसमें बर्न करवा दिया तो इसका मतलब ये नहीं कि Arduino Uno ख़राब हो गया है, उसको आपको दूसरा Arduino Uno चाहिए, इसी के अंदर ही आप कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ये रीसेट बटन इसके अंदर पुश करना पड़ेगा। तो इस रीसेट बटन से क्या होगा कि इसके अंदर जितना भी प्रोग्राम था वो आपका जीरो में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी इसके अंदर कोई भी प्रोग्राम आपका इंस्टॉल्ड नहीं है। मतलब अगर कोई दूसरा प्रोग्राम आपको इसके अंदर रन करवाना है तो पहले रीसेट बटन दबाना पड़ेगा, देन आपको यूज करना पड़ेगा। उसके बाद में ये भी कुछ इंपॉर्टेंट है जिनका अपना इतना यूटिलाइजेशन है, सीरियल क्लॉक में और सीरियल डाटा के अंदर है। ये सीरियल सीरियल क्लॉक और सीरियल डाटा जब अपने इससे रिलेटेड प्रोग्राम आएंगी Arduino Uno की तब हम बात करेंगे। ये आपकी डिजिटल पिन्स हैं, ये सारी की सारी आपकी वन से लेके थर्टीन तक ये डिजिटल पिन है। इन डिजिटल पिन के थ्रू हम क्या सकते हैं, जैसे बुलियन अलजेब्रा में जीरो या वन, यानी या तो वोल्टेज प्रेजेंट है या वोल्टेज एब्सेंट है, तो वोल्टेज प्रेजेंट को हम वन से रिप्रेजेंट करते हैं, वोल्टेज एब्सेंट है उसको जीरो से रिप्रेजेंट करते हैं। तो हमें डिजिटल इनपुट चाहिए, यानी एलसीडी को या एलईडी को या तो ऑन रखना है या ऑफ रखना है। तो एलईडी और ये जो डिजिटल इनपुट अगर आउटपुट जहाँ भी चाहिए अपने को, तो जीरो वन से लेके थर्टीन तक की जो भी पिन्स हैं वो सारी की सारी पिन्स कौन सी होती है आपकी डिजिटल आउटपुट पिन होती है, डिजिटल आउटपुट पिन होती है। तो अगर डिजिटल आउटपुट आपको चाहिए तो जीरो से वन से लेके थर्टीन के बीच में किसी भी स्लॉट को या किसी पिन को आप यूज कर सकते हो। और इसी तरह से यहाँ ग्राउंड एक ये भी प्रोवाइडेड है। तो मेनली हम ये बोल सकते हैं कि इस Arduino Uno के अंदर एक तो एनालॉग पिन्स हैं जो कि सेंसर्स के इनपुट के लिए काम आती हैं। इसके अलावा फाइव वोल्ट आउटपुट है, three point three volt output है, ग्राउंड दिया हुआ और इनपुट वोल्टेज का दिया हुआ है। इसके अलावा एक जैक दिया हुआ है जो जैक यूटिलाइजेशन होता है आपका पावर सप्लाई देने के लिए, ये प्रोग्राम को रन करने के लिए एक स्लॉट दिया हुआ है। इसके अलावा थर्टीन ये पिन दी हुई है जिसके थ्रू हम डिजिटल आउटपुट ले सकते हैं। और इसका मेन जो कंपोनेंट है वो आपका है eight mega thirty two micro controller. तो इस आज के इस वीडियो के अंदर हमने बात की कि जो Arduino Uno है उसकी पिन डायग्राम क्या है और जो सारे पिन हैं उनका यूटिलाइजेशन क्या क्या है। अब हम कुछ स्मॉल डायग्राम्स लेके यूजिंग ThinkerCad सर्किट, तो नेक्स्ट क्लास के अंदर, नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम ThinkerCad सर्किट के बारे में बात करेंगे कि ThinkerCad सर्किट क्या होता है। इसके अलावा Arduino को हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं और Arduino में कैसे हम प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। तो हम कुछ पोर्शंस तो Arduino के ऊपर कंप्लीट करेंगे कि Arduino की जो बेसिक डायग्राम्स जो बेसिक प्रोग्रामिंग उसके बारे में बात करेंगे। ThinkerCad सर्किट ऑटोमेटिकली अपनी जो कोडिंग है वो कैसे जनरेट कर देता है, या ThinkerCad सर्किट है उसके ऊपर हम कैसे प्रोग्राम को डिजाइन, आपके जो डायग्राम उसको डिजाइन करते हैं, तो वो हम सारी डिटेल अगली जो नेक्स्ट वीडियो उसके अंदर बात करेंगे। अगर जिन लोगों ने वीडियो मेरा सब्सक्राइब नहीं किया है या चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो मेरा वीडियो से ये जो चैनल है वो सब्सक्राइब कर लें, जिससे उनको लेटेस्ट अपडेट मिलती रहे।